आंवला नवमी के दिन श्री हरि नारायण आंवले के वृक्ष की पत्तियों पर शयन करेंगे और।
हर हर महादेव, जय श्री कल्याण। आंवला नवमी की आपको ढेर सारी शुभकामनाएं। आंवला नवमी कार्तिक मास की शुक्ल पक्ष की नवमी तिथि को मनाई जाती है, जो इस वर्ष 12 नवंबर शुक्रवार को है। इस दिन आंवले की पूजा कर लेने मात्र से रोगों से मुक्ति मिलती है, संतान की प्राप्ति होती है तथा धन धान्य से हमारा घर भरा हुआ रहता है। इस दिन की मान्यता है कि इस दिन भगवान विष्णु आंवले की पत्तियों पर शयन करते हैं और माँ लक्ष्मी इस दिन पूरे दिन आंवले के वृक्ष के ऊपर रहती है। तो इस दिन बहुत ही खास हो जाता है आंवले के पेड़ की पूजा करना। पूरा विधि आप जरूर जानिए, क्या दान करना है, कौन सी बाती का दीपक लगाना है, किस तरह से पूजा करनी है। आप वीडियो में अंत तक जरूर बने रहिए। अगर अभी तक आपने अपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। आपको उपायों से रिलेटेड वीडियोस इसमें मिलती रहती है। शास्त्रों के अनुसार इस दिन किया गया पुण्य दान धर्म अक्षय हो जाता है। इसे अक्षय नवमी के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि इस दिन किया गया दान पुण्य का कभी क्षय नहीं होता है, वो अक्षय हो जाता है। इस दिन अगर किसी भी नए व्यापार की शुरुआत की जाती है या नया कोई कार्य किया जाता है तो वो भी अक्षय फल प्रदान करने वाला होता है।
ये जानते इस दिन रोगों से मुक्ति के लिए क्या किया जाता है। इस दिन पूजा सामग्री के साथ साथ कच्चा दूध तो जरूर लेकर के जाना चाहिए। शास्त्रों में वर्णित है जो इस दिन आंवले के पेड़ के नीचे कच्चा दूध चढ़ाता है उसे रोगों से मुक्ति मिल जाती है, तो कच्चा दूध जरूर चढ़ाना चाहिए। कुमकुम, रोली, चंदन, मौली, अक्षत इत्यादि समर्पित करने के बाद घी का दीपक जरूर लगाना चाहिए। घी का दीपक पूरा भरा हुआ होना चाहिए, इस बात का जरूर ध्यान रखिए। शास्त्रों में वर्णित है इस दिन आंवले के पेड़ के नीचे आंवला दान करने से अक्षय पुण्य की प्राप्ति होती है। इस दिन चांदी के आंवला का दान करना अति उत्तम माना जाता है। अगर चांदी का आंवला नहीं है तो फिर जो नॉर्मल आंवला लगता है, जो ओरिजिनल आंवला होता है, उसका भी दान करने से अक्षय पुण्य की प्राप्ति होती है। आंवला नवमी के दिन आंवले के वृक्ष के नीचे ब्राह्मण भोज कराना अति उत्तम माना जाता है। सारे रोग कष्ट इससे दूर हो जाते हैं। आंवला नवमी का उद्यापन भी इसी तरह से दिया जाता है। आंवले के वृक्ष के नीचे ही ब्राह्मणों को भोज कराया जाता है। उन्हें आंवले के साथ साथ दान दक्षिणा और वस्त्र इत्यादि दिए जाते हैं। अब जानते हैं आंवला नवमी के दिन पूजा इत्यादि करने के बाद क्या उपाय किया जाए जिससे धन की प्राप्ति होती है। आंवला नवमी के दिन अपनी झोली को पसार कर कच्ची उंगली, जो सबसे छोटी उंगली वो और अंगूठा, इन दोनों के माध्यम से आंवले की छाल को अपनी झोली में गिराते हुए उस झोली को बंद करके और मस्तक से लगा करके अपने घर की तिजोरी के अंदर उस छाल को रख देते हैं, जिससे कभी भी धन खत्म नहीं होता है, धन अक्षय हो जाता है, यानी कि कभी भी धन की समाप्ति नहीं होती है। तो ये आप काम जरूर करिए और माँ लक्ष्मी विष्णु जी से प्रार्थना करिए कि हमारे घर में धन अक्षय हो जाए और हम हमेशा निरोगी रहें, स्वस्थ रहें और मस्त रहें।
अंत में सबसे महत्वपूर्ण, आंवला नवमी के दिन आंवले के वृक्ष के नीचे अन्न का भाग ग्रहण करने से, यानी कि कुछ भी एक निवाला भी अगर अन्न का भाग ग्रहण कर लिया जाता है तो वह अमृत तुल्य हो जाता है और शरीर के अंदर जितने रोग हैं वो सब नष्ट हो जाते हैं। तो इस दिन आंवले के पेड़ के नीचे अन्न का भाग यानी कि अन्न जरूर ग्रहण करना चाहिए। इसीलिए आपने भी देखा होगा कि जो पुरानी औरतें हैं वो अपने साथ टिफ़िन ज़रूर लेकर जाती है, आंवले की वृक्ष की पूजा करती है। वहाँ नहीं बना सकती तो टिफ़िन में लेकर जाते हैं, वहाँ भोजन करते हैं।